36 गड के सुकमा में हुए लेंड माइन ब्लास्ट में यूपी के दो लाल शहीद हो गए हैं एक लाल 36 गड का रहने वाला है तो दूसरा हापुड जिले का मौजिले के चिरिया कोट थानक्षेत्र के भेडिया धार गाउं के रहने वाले धर्मेंद्र नकसली हमले में शहीद हो गए थे सेना धर्मेंद्र के पार्थिव शरीर को हेलिकॉप्टर से लेकर मग पहुची जहां उनका अंतिम संस्कार किया गया वहीं हापुड के रहने वाले शोभित का पार्थिव शरीर भी लगबग तीन बजे उनके पैत्रिक आवास पर पहुचा जहां शहीद के अंतिम दर्शन के लिए जन सैलाब उमर पड़ा एक तरफ लोगों की आखें नम थी तो देश के लिए जान देने वाले शोभित शर्मा पर फक्र भी है परिवार के कहने पर शहीद को उनके पैत्रिक गाउं गोहरा मुदाफरा में उनके बेटे ने मुखागनी दी मौसेज जाहिद और हापुर्चे नदीम की रिपोर्ट